यदि मुझको पता नहीं है, तो मैं अपने बच्चों या स्विध्यार्थियों को, यदि हम भी नहीं दे पा रहे हैं, तो कुल मिलाके, क्या सिती है, उसका कलपनाप कर सकते हैं. मैं एक सूत्र लिखता हूँ, उसको आप जाजिए, और इस क्वेश्चन का कोई एक सटीक उत्तर है, पिन पॉइंटेड बात है, फिर उसको थोड़ा सा और इलाबरेट करेंगे. जब भी सूत्र कहा जाए, वो कोई युनिवर्सल बात है, उसको आपको जाजना है. महानव जाती का समस्त प्रयास, केवल और केवल, सुख के लिए समर्पित है. महानव जाती का समस्त प्रयास, केवल और केवल, सुखी होने के लिए समर्पित है. सुख के लेवल अलग-अलग है. अच्छे से अच्छा, बुरे से बुरा, कोई भी कर्म, सुख की अपेक्षा में है, सुख की चाहत में. इसको मानना नहीं है, आप जाएंची इसको ऐसा ही है कि नहीं है, अपने जिंदगी में जहांके देखिए. हाँ जाएंची इसा ही है, अभी तक हमको क्या लगता है, मोटी बात, कि सब के जीने का परपस अलग-अलग है, अलग-अलग रोल हमको करना है, हम रोल कुछ भी करें, और जब रोल की बात आएगी, तो वो भी काफी कुछ साफ सुथरा है, अभी हमने कुछ भी चीज को अपना रोल मान लिया है, वो रोल मेरा है नहीं, जब हम ही कह रहे हैं कि अकाउंट्स क्रेडिट डेविट करते-करते, किसी भी रोल को करते हुए, यदि मैं त्रिप्त न नहीं हूँ, तो लगता था कि हम सब के जीने का परपस अलग-अलग है, जब जीने का परपस अलग-अलग है, तो हमारी राहे अलग-अलग है, और रहना एक छट के नीचे है, तो लडाई होना है कि नहीं होना है, रोज लडाई है, जितने लोग चले गए, जितने लोग इ क्या इससे एक इंच भी हट सकते हैं कहीं थोड़ा सा इभी जितना है उतने पर चलते हैं पहुंच गई की कल्पना हम वहां खड़े हो के कर रहे हैं जहां हम नहीं पहुंचे हैं पहुंचने के बाद वह कुश्चन ख़तम हो जाता है मैं हूँ जनम और मृति को छोड़ देजे मैं हूँ और सुप पाना चाहता हूँ उसकी नरंतरता चाहता हूँ यह कुश्चन अभी खड़ा हूँ ठीक है अभी अपन आदमे की बात करें जितनी बात अपन कर रहे हैं उतने पर ही चलें फिर वो जो जितने सारे अधर जाती का समस्थ प्रयास केवल और केवल सुप के लिए समर्पित हैं है के नहीं अपने भीतर जांच के देखा जाए है अभी उसकी डेफिनेशन वाइड है चले चले आराम से अराम से हो जाएगा एक मिनट मैं सुझता हूँ थवड़ा सा आगे चल लेते है अको है कितना चाहिए अथा है में कि आ आरहां और नो लीमिट बोलते हैं कि कितना चाहिए उसका तो कोई लिमेट नहीं है है फिर बोला आदमी तो greedy है, लालची है, चोपी नहीं होता है, इन सब को छोड़ दीजिए, फिर अपने भीतर जहांका जाए, देखे बार बार अपन कह रहे हैं कि आदमी है, पूरी प्रिकृति अपने आप में व्यवस्ता है, आदमी के भीतर समझने का unlimited potential है, और उसके भीतर चीजों को पहचानने की चमता है, उस चमता भरोसा किया जाए, अपने भीतर ही चीजों को जाचा जाए, अभी हमारा तुरंत जो अभी मानेता है, उससे मिलाने हम जाते है, जो हमारी कंडिशनिंग है, हम तुरंत उससे मिलाने के लिए जाते हैं, उसको साइड में कर दीज कि यदि हमारी सब की सुखी डेफिनेशन अलग-अलग है तो क्या हम साथ में ठीक से जी पाने की कोई गुंजाईश बनेगी एक बात एक बात यह हो गई हाँ ठीक हो गया तो मैं छोटी सी बात कह रहा हूं कि सुख एक बार थोड़ी सी और बात कर लें सुख के बारे में कितना चाहिए तो मैं लिखता हूं आप जाज के देख लिजे इससे कम में चलेगा क्या इससे ज़्यादा कुछ हो सकता है क्या इससे ज़्यादा हो नहीं सकता इससे कम में चलता नहीं बढ़िया इस से ज़्याद हो अब कैसे भी मिले अपन क्या बात कर रहे हैं कि मकान से मिलेगा उपन कैसे मिलेगा उसकी बात नहीं कर रहे हैं है ना चाहिए हां कितना चाहिए continuous चाहिए पहले इसको जाचें कि ऐसा ही है कि कुछ हो एक भी छण के लिए अपमान दरिद्रता कोई जहन्जट हमको स्विकार नहीं है ठीक होगे कि इसमें कुछ कहना है कि जितनी जितनी बात हो रही है उतना उतना साथ साथ चलेंगे कि इसमें कोई जंजट ने continuous चेहिए continuous नहीं मिलता है हमारा अभी भी हमारे पास सुख नहीं है क्या है है केवल कितना प्राब्लम है तुकडों में है मिला नहीं मिला मिला नहीं मिला और हम हमको धूप चाहो है कभी खुशी कभी गम हमको तो continuous चेहिए अब हाजी कभ कभ चाहिए उसका इतना ही मतलब है आप शब्द ही है शब्द की अपनी एक सीमा है शब्द के साथ हमारी अपनी एक conditioning है है ना तो मैं उस शब्द को ऐसे set कर लेता हूँ तो खुल मिलाके कब-कब चाहिए? हमेश्ञा चाहिए. अब बैट गया? हमेश्ञा चाहिए कि बीच-बीच में चाहिए संडे के दिन आपमान मिलेगा कोई दिकत नहीं है. कह सकते हैं कि सबको उनकी जोली भरके चाहिए बस ऐसा कह दीजे बात खत्व जोली भर के इतना ही है कि निरंतर चाहिए, हर पल चाहिए और उनकी जोली हर पल भरी रहना चाहिए, हर पल जोली भरी रहना चाहिए, हाजी, तो जोली निरंतरता से कम्मे भरता नहीं है, सब को उनकी जोली भर के चाहिए, जोली निरंतरता से कम्मे भरता नहीं, क्लियर, चल क्योंकि नहीं पता चलेगा, तो हम कुछ भी कर सकते हैं, हमको लगता हैं, मेरे को तो पानी पीके अपना भूख पूरा करना है, और मैं पानी पीए जा रहा हूं, ताकि मेरा भूख शांत हो जाए, है ना, सारी जिंदगी इसारा पानी पीके भूख शांत होने वाला नहीं, क हां जे, अब सुख की परिभाशा सब के लिए एक होगी, हम हम जितनी बात कर रहे हैं, इनिवर्सली बात कर, नहीं मनुष्य की नहीं, और हर काल, हर धिशमने, और हर काल में, हर परिस्थिती में, हर काल में, हर परिस्थिती में, ह Points में, वो नियम है क्योंकि वो प्रकृति का नियम है नेचर का लौ है हाजे सुख की परिभाशा सब के लिए एक ही होगी कि अलग-अलग है अभी तो है ही ऐसे ही लगता है चलिए मैं लिखता हूँ उसको जाचे कि खूब गहरे में अपने भीतर जाचे है हम जितना आजो बाजो चर्चा करते हैं उसमें जाचने काम नहीं होता है okay, enough, willing acceptance to live in a state of willing acceptance is happiness by self वो समझजदारी के पहले की बात थे उस समय विलिंग नहीं था इसलिए उनको अच्छा नहीं लगता है मैं देखिये बात बहुत हसी मजाक में हो रही है तो मेरा बार आपसे विनम्र निवेदन है कि किसी भी सूत्र को अपनी ही जिन्दगी पे डाला जाए जब तक अपने भीतर जांच शरू नहीं होगी कुछ भी पकड़ में आने वाला नहीं है आप कितना ही लंबा बाश्रान दे लेजिए कुछ भी कर डाली है तो अपने भीतर डाले है यह सेल्फ के लिए यह युनिवर्सल के लिए तो बाद में होगी पहले सेल्फ के लिए होगी सेल्फ से ही युनिवर्सल है महराज है ना बढ़िया हो गया हाँ इलाबरेट करते हैं स्वीकृति के भाव में जीना सुख है करते हैं